हाँ जे, हाँ जे, सेकेंड लो ओफ, सेकेंड लो ओफ, थर्मो डाइनमिक्स, आप बताएं, जो पहला लो है, फोर्स्ट लो जो हमने बात करी, वो किस प्रिंसिपल के उपर बेज़ड है, डी क्यू इकवल डी यू, प्लस वर्क डन, यह किस प्रिंसिपल के उपर बेजड है, कंजर्वेशन ऑफ एनरजी, इसका मतलब अगर इतनी हीट एनरजी दी है, तो उसका पार्ट, इतना पार्ट, internal energy बढ़ाने में चला गया है और कुछ part ने work कर दिया, energy आपकी conserve है उतनी ही आपकी use हुई है कही न कही है ठीक है अगर मैं ऐसा बोलूं कि ये एक body A है ये body B है इसका temperature इससे ज़्यादा है तो आपको ये पता है कि heat यहां से यहां transfer होगी ठीक है इस block से 2 joule heat निकल के इस side आई है यहां घट गई है energy और यहां बढ़ गई है ऐसी बात बोलने में क्या energy conservation कहीं पे violet हो रहा है दुबर रिपीट कर रहा हूँ आपको ये पता है अगर temperature ज़्यादा है तो heat flow वैसे तो होता है इस side ये heat lose करेगा और ये heat gain करेगा लेकिन मैं यदि बोल दूँ कि यहां से 2 joule heat निकल के यहां आ गई है तो इस statement में कहीं पे energy conservation violet हो रहा है क्या कैसे energy energy conservation violet होने का मतलब है for example आपके बास 100 रुपे हैं और आपने इसको दिये 10 रुपे मतलब वो 100 रुपे यही भूमते रहें इस class में ही तो वो conserve रहे आपके 100 के 100 रुपे नहीं है सब को आपने अपनी दरह समझाए तो कोई नहीं निकालेगा बहुत इमानदार हैं सब लोग तो मेरा कहना मतलब है बाइक तो मिलगी ना बाइक तो मिल गई है कोई बात ने आप बुरा नमाने इस पर ध्यान दें अगर टोटल एनरजी सिस्टम की conserve है तो अगर इसके यहां से दो कम हो गई एनरजी तो यहां दो बढ़ गई टोटल एनरजी सिस्टम में उतनी ही रही हां के ना अगर यहां से यहां heat transfer हो तब यह होता ना कि यहां से energy घट गई है जितनी यहां घटी है उतनी यहां बढ़ गई है तो अगर मैं ऐसा भी बोल दूँ कि यहां से यहां energy आ जाए तब भी energy conservation तो violate नहीं हो रहा एक example और देता हूँ अगर एक table पर book पड़ी है यह एक blog पड़ा है अगर यह अपनी internal energy घटा ले मतलब ऐसा कोई mechanism हो self अपने आपी अपनी internal energy घटा ले कहने का मतलब temperature घटा ले और उसके बदले अब कुछ potential energy gravitational potential energy गेन कर ले तो यहां भी क्या हुआ उसके पास जतनी energy थी उसने वो घटाई और जतनी घटाई है उसके बदले एक दूसरी form में energy ले आया है वो gravitational potential energy में इस case में भी क्या आपकी energy कंजर हो रही है है ना हो रही है कि आपके box ने अपना temperature घटाया है अपनी energy घटाई है उसके बदले उसने कुछ और गेन कर लिया है आपकी pocket मनियादी fix है तो आप कहीं किताबों एक किताब कम खरीदें और एक बढ़िया कुछ shirt खरीद लें तो कुल मिला के आपके पास total energy is conserved और वो एक form से दूसरे form में चली गई है बट क्या ऐसा practically possible है यह book रखी है कोई भी object रखा है वो अपने आप table से उचल के उपर आजाए तो नहीं possible है energy conservation के हिसाब से तो possible है बट real में possible नहीं है तो बहुत सारी process ऐसी हो सकती है जो कि energy wise feasible है बट actually exist नहीं गड़ती है तो जो second law of thermodynamics है वो आपकी कौन सी process हो सकती है और कौन सी नहीं हो सकती इसके उपर constraints लगाता है है ना एक restrictions की भया यह वाली process होगी यह वाली नहीं होगी ठीक है नो down करेंगे इसको बताए मेटा बताए जादू से book उट जाती है या पहली बात तो जादू क्या है मेरे बात सुनू आप जादू आपकी हाथ की सफाई है जादू आपकी हाथ की सफाई है वो आपको बस चीजें घुमा फिर आके दिखाना होता है वहाँ पे physics कहीं violate नहीं होगी ठीक नोट करेंगे पहला point दिखें a book lying on table पहला bullet point है एग्सांपल दे रहाँ पहले a book lying on table cannot jump to a height cannot jump to a height by itself by decreasing its temperature by decreasing its temperature bracket में लिख लेंगे although here energy energy conservation principle energy conservation principle is not violated is not violated as as increase in potential energy increase in gravitational potential energy increase in gravitational potential energy is on the cost of decrease is on the cost of decrease in internal energy is on is on the cost of decrease in internal energy यहाँ पे एनर्जी यहाँ पे एनर्जी यहाँ बड़ा मुश्किल से बनाया था आप बाद में देख ले ले ना मतलब उसका यही है कि आपकी gravitational potential energy किस कोस्ट पे बड़ी है internal energy के इंटर्णल एनर्जी के घटने के कोस्ट पे है ना तो energy conservation यहाँ पे बड़ी नहीं हो रहा है लेकिन फिर भी यह reaction प्रोसेस फिजिबल नहीं है अपने आप नहीं हो सकती है अब ऐसा एक और example एक और statement लिखेंगे second bullet point many processes many processes which are allowed many processes which are allowed according to conservation of energy many processes which are allowed according to conservation of energy but do not take place in nature but according to conservation of energy but do not take place in nature ठीक है full stop second law second law put some extra restrictions second law put some extra restrictions which disallows such processes which disallows such processes ठीक है इसके बाद आप दो statement लिखेंगे जो कि जब भी अगर आपको देखो जो यहां मैंने दो paragraph बनवाए हैं इसर समझाने के लिए हैं अगर second law की exact statement आपको पूछा जाए academic statement तो अब जो लिख रहे हैं हम वो आप लिखेंगे पहले लिखेंगे आप Kelvin Plank statement Kelvin Plank statement लिखेंगे आप no process is possible no process is possible whose sole result whose sole S-O-L-E whose sole result is the absorption of heat is the absorption of heat from a reservoir no process is possible whose sole result is the absorption of heat from a reservoir a reservoir a reservoir and the complete conversion of the heat into work complete conversion of the heat into work second statement second ka naam hai closest statement closest statement यह तीनों आपके scientist के नाम है यहापे दो नाम है Kelvin और Plank और यहाँ पे Clocious है C-L-A-U-S-S-I-U-S Clocious statement लेखिया आप no process is possible no process is possible whose sole result whose sole result is the transfer of heat is the transfer of heat from a colder object from a colder object to a hotter object देख लेखिया तोनों का मतलब क्या है second statement बोल रही है कि कोई भी ऐसी process नहीं हो सकती जिसमें आपकी heat cold से hot body की तरफ flow करेगी यह एक restriction अल़री इसनों लगा दी हम यह कहरे हैं देना कि यहाँ से अगर heat flow करेगी तो आपका energy conservation तो violate नहीं हो रहा तो second जो low है वो एक restriction लगा रहा है कि colder to hotter body नहीं travel करेगी heat इसका मतलब यह पहले का मतलब है अगर किसी process में heat देने से work हो रहा है तो सारी की सारी heat work में convert नहीं होगी सारी की सारी आप पढ़ें बढ़ first statement को no process is possible whose sole result is absorption of heat from the reservoir and complete conversion of the heat into work जो heat है वो पूरी की पूरी work में convert नहीं हो सकती हालांकि इस statement का importance तब ज़्यादा था जब जो topic कटे हैं वो include होते तो वहाँ पे आपके heat engine और refrigerator के topic थे जिसमें इसको काम आना था बस इसमें आप इतना समझ सकते हैं कि आपने ये statement सुनी है जब भी आपकी energy एक form से दूसरे form में convert होगी तो वो completely convert नहीं होती कहीं नहीं कहीं loss होगा है ना जैसे अगर बाइक की बात करें अगर आपका 1 kg पेट्रोल या 1 liter पेट्रोल अगर हम एक isolated system में heat उसको जलाएं, combustion करें तो जितनी energy produce होगी for example एक लेटर पेट्रोल को जलाने से isolation में 100 joule heat produce हुई ठीक है आपकी इस 100 joule से आपकी बाइक चली उसकी kinetic energy है तो वो जो kinetic energy का form है लेट से वो आपको ये वाली heat जो यहां से खर्च हुई है kinetic energy के form में 80 joule ही मिले जब भी आपकी energy एक form से दुसरे form में convert होगी तो कुछ ने कुछ पार्ट आपकी energy का lowest होता है यही पहले statement में बोला है कि पूरे का पूरा पूरी पूरी heat आपकी work में convert नहीं होती है ठीक है बस आपको इसको theoretically याद रखना है कोई सवाल नहीं आएगा इस पे आएगा तो यह दोनों statement आपको लिखना है जब भी second law of thermodynamics पूछे तो आपको यह दोनों statement लिखना है ठीक है theoretical part done अब करेंगे सवाल कल सुबह आप लोग फ्री हैं क्या ठीक है सवाल लिखें pressure of one mole monotomic gas pressure of one mole of monotomic gas pressure of one mole of monotomic gas increases linearly from 4 into 10 ki power 5 Newton per meter square to 8 into 10 ki power 5 Newton per meter square एक कोई एक mole N equal to 1 mole gas है मुझो की monotomic है इसका pressure linearly बढ़ता है इस value से इस value तक and volume increases from 0.2 meter cube and volume increases from 0.2 meter cube into 0.5 meter cube आपको निकालना है पहला पार्ट वर्क दन बाई दन बाई गैस second, increase in internal energy third is amount of heat supplied and fourth is molar heat capacity of gas करेंट रही है करेंट रही है एक बात ध्यान रख ले अगर mono-atomic gas है और कहीं पर आपको mono-atomic gas के cv की requirement हो तो वो 3 by 2 r होता है यह कहां से आया यह अगले chapter में detail में पढ़ेंगे हम इस chapter में आप cv for a mono-atomic gas याद कर लें 3 by 2 c r होता है अगर cp निकालना पड़े कहीं mono-atomic का तो r add करते हैं 5 by 2 r हो जाएगा अगर diatomic का diatomic की बात करें तो इसका cv होगा 5 by 2 r अगर इनकी requirement हो कहीं तो यूज कर सकते हैं हिंट है work done निकालना है pressure आपका linearly increase कर रहा है सबसे पहले pv graph draw करें और pv graph draw कर लेंगे उसके नीचे का area will give you work done एक तो यह hint है पहले part का second part में निकालना है increase in internal energy सब जगे फोगा लगा n cv delta t n equal to 1 cv is given तो आप delta t कहीं से निकालें कैसे निकालेंगे delta t पता लग गया आपका यह आजाएगा अगर work done पता है delta u पता है दोनों को जोड़ देंगे तो heat splied आ जाएगी current रही दोड़ आप पता है एड़ा घदा आपका को जय्वपका दोडर दोड़िक को जैँ है वेज़कों डियाग्राम सही कुना आए विल्कुल, सुरुपूर। इसके ब्या करेंगा, आड़ देखें, पिस्काने के देखें, आणसर इसका 1.5, 10 की पावर 5 Joule आ रहा है, विल्कुल आप चेक करने के चाहे है, आप डियाग्राम ठीक हुना है, इसके निचे का आए यह चाहिए, विल्कुल, 1.5, PV diagram देखो आप volume कहां से कहां यहां से यहां जा रही है और pressure यहां से यहां जा रहा है और इसके बीचे linearly increase कर रहा है तो यह graph आपका ऐसा बनेगा यहां से कुछ ऐसा straight line जाएगा यह आप pressure P1 बोल रहा हूं मैं इसको यह pressure sorry यह volume V1 V2 Volume V1, Volume V2, this is pressure P1, and this is pressure P2. V1, V2, P1, P2, सब की value given है, क्या आप ये area under curve निकाल सकते हैं? बताएं इससे क्या answer बन रहा है, भूमिया है बिटा? एटा रहा है. ठीक है, शायद आपका ठीक हो, गलत दिख रहा हूँ. चेक कर लेते हैं, यहाँ पे half into sum of parallel sides, बत्द P1 plus P2, 8, 4, 12 into 10 की power, 5, और this gap is 0.3, 0.3, तो यह आपका हो गया, 6, 6, 18, 1.8, 10 की power, 5 J, यह आपका work done आया है. इसके बाद निकालना है, change in internal energy, change in internal energy is, D U equal to N C V delta T, या फिर मैं कहूँ, N C V T2 minus T1, T2 क्या है, second point का temperature, अगर किसी point का pressure और volume पता है, तो आप temperature निकाल सकते हैं, गया, PV इसके बाद निकाल सकते हैं, लगागी, N भी पता है, R पता होता है, तो temperature आसकता है आपका, पर अलग-अलग point का temperature निकालने से बेटर है, क्या, PV equal to N RT जबाब लिखते हैं, यहाँ पर N तो 1 है, उसको आटा दो, R को नीचे ले आओ, तो क्या temperature इस PV भाई R हो गया, यहाँ पर जब मैं पुट करूँगा, तो N 1 है, यहाँ भी 1 आटा दे, C V, C V की value है आपकी, 3 by 2 R, और आप कह रहे हैं कि, T2 को मैं लिख सकता हूँ, P2 V2 अपोन आर, माइनस P1 V1 अपोन आर, R को मन आगे कट जाएगा, यह आपका R बहार आगे कट जाएगा, P2 V2 और P1 V1 आपको डिरेक्टली गीवन हैं, इसलिए अलग अलग टेंपरेचर निकालने से बेटर है, आप P2 V2 को यूज कर लो, अर झाओ मुट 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 खिरेक्टली गीवन हैं, आप P4 V2 अबस्तों हैं, यह आपका हैं, यह आपका हैं, प्लस 4.8 आएगा यह आप देखें क्या इनका प्रोड़क्ट इनके प्रोड़क्ट से ज्यादा होगा तो temperature बढ़ा है इसका मतलब बढ़ा है तो प्लस आएगा डेल्टा यू कमस आउट तो भी यह है आपके पास 4.8 10 की पावर 5 जूल यह डेल्टा यू है यह वर्क दन था यह डेल्टा यू आए दोनों को जोड देंगे तो क्या आजाएगा आपका डेल्टा क्यू heat supplied first law of thermodynamics is डेल्टा क्यू इकवल डेल्टा यू ब्लस टबलू लास्ट पार्ट आपका रहे गए molar heat capacity of gas इस particular process में आपको डेल्टा क्यू पता लग गया डेल्टा क्यू can be written as an molar heat capacity of gas को c लिख लिया यहाँ पे cp cv कुछ मतलिको simply आप c लिखो क्योंकि process में ना तो pressure constant है ना volume constant है आप c लिखेंगे यहाँ और यहाँ पे लिखेंगे डेल्टा टी नंबर ओफ मोल 1 है डेल्टा क्यू हमने अलड़ी निकाल लिया है और डेल्टा टी भी अभी अभी निकालने का तरीका देखा ठीक है तो इस तरीके ज़े c निकल आएगा निकाले cv दू आगे दो पाट आगे थर्ड वाला नहीं आया होगा फॉर्ट पॉइंट एड़ी तो आया है थर्ड वाला क्या है यह वर्ट दन आ गया इस प्रसेस का डेल्टा यू आ गया हीट सप्लाइट पुछा है डेल्टा क्यू इकल टू डेल्टा यू प्लस डव्लू दूनोंके एड़ कर दो और आपका इसका अंसर है c का आपके पास 17.14 जूल पर मोल पर केल्विन यह c का आंसर आया है देके एन आपका वन है c निकालना है वहाँ पर आपने देखा डेल्टा टी का आपके तो पी टू वी टू पी टू वी टू माइनस पी वन वी वन और जो आर कोमन है वह बाहर रख लिया यह डेल्टा क्यों आप उपर आल यूश करेंगे आर की वेल्विन पता होती है पी टू वी टू पी वी वन पता है पूट करके चेक करें यह अंसर आ रहे हैं कि आ रहे हैं कि तनिश कहीं समझ में नहीं तो पूछ सकते हो आगे बढ़ें अंसर नोट कर लें अगर तरीके समझ में आ गए हैं तो किजी को पूछना तो पूछ लें कि पूरा स्वाल करने की ज़रूरत नहीं है आगे बढ़ना है चल्या आगे नेक्स्ट कोशन आपको एक पीवी डायग्राम गीवन है यह पॉइंट A है यह पॉइंट B है C और D एक प्रोसेस में आप A से C जाते हैं और C से B एक में A से D और D से B और एक तीसरी प्रोसेस दिफाइन की गई है आप B से A आते हैं क्या-क्या गीवन है वो देख लें आइश ओन इन दे फिगर वन स्टे वन सिस्टम इस टेकन फॉइंट A तो B अलोंग पाथ A C B 60 J जूल अफ हीट फ्लो इंट तो जाते हैं तो हीट फ्लो इंट तो देल्टा क्यू इस इक्वल तो प्लस 60 J एंट 30 J जूल अफ वर्क इस दन क्या बताय गया है सवाल में यह तीन प्रोसेस डिफाइन किये गए हैं आप A C B से जाते हैं A D B से B तक पहुंचते हैं और एक बार B से A आते हैं तो यह बोल रहा है जब आप A से C गए C से B गए इस प्रोसेस में डेल्टा क्यू और डेल्टा क्यू डेल्टा क्यू डबलू गीवन हैं यहां तक सवाल है अब आप इसके फर्दर पार्ट से वह देख लें पहला पार्ट हाओ मच हीट यह लिखले हां अपने वर्ट में आ पना ले पहले फिर लिखले हां हाओ मच हीट फ्लोस हाओ मच हीट फ्लोस इंटो देख नबलू अलोंग पात एडी हीट और अलोंग पात A, D, B If work done is 10 Joule Along the path A, D, B जब आप A, D और B path से जाते हैं तब आपको heat कितनी system में D है या reject हुई है वो निकालना है और साथ में given क्या है work done is 10 Joule यह सवाल का पहला part पहले यह करें फिर बाद में अगला करेंगे अगर आप A point से B पे पहुँचते हैं किसी भी रास्ते जाएं delta U सेम रहेगा क्या state function है path function है ही नहीं A, C, B में अगर delta Q और W दोनों given हैं तो क्या delta U निकाल सकते हैं 30 तो आप कह रहेंगी इस case में delta U is plus 30 Joule तो A, D, B में भी delta U कितना रहा होगा? 30 Joule work done उसमें दे रखा है 10 Joule तो delta Q क्यों इतना आ गया? 40 Joule 40 Joule is answer of first part ठीक है second part देखेंगे इसका देखेंगे आप second part when the system is returned from B to A when the system is returned from B to A along the curved path along the curved path the work done by the system the work done by the system is minus 20 Joule minus 20 Joule full stop does the system does the system absorb or liberate does the system absorb or liberate energy and how much and how much जब आप वापस B से A आते हैं इस curved path के रस्ते तो वहाँ पर work done by system is minus 20 Joule पूछा गया है कि इस case में आपका system heat absorb करेगा या reject करेगा और कितनी करेगा या reject करेगा 10 Joule नहीं आएगा देखा आप क्या हो रहा है जब A से B गए इस रास्ते तो आपकी internal energy बढ़ी 30 Joule जब वापस B से A आएंगे तो क्या आपकी internal energy घटेगी क्या अगर A से B जाने में बढ़ी ती तो B से A आने में घटेगी तो यहाँ पर डेल्टा यू जो होगा वो माइनस 30 होगा डेल्टा यू इस माइनस 30 therefore डेल्टा क्यू विल बी इक्वल टू माइनस 50 Joule और जब माइनस साइन आया है तो सिस्टम ने heat absorb की है या release करी है बताएं अबे absorb का sign positive लेते हम negative का मतलब है energy आपकी release हुई हुई in it ठीक है थर्ड पार्ट देखें थर्ड पार्ट में पहले लिख ले इफ U A internal energy at point A is 0 and internal energy at point D is 22 Joule find heat absorbed in the process A to B and B to D A to B और B से D में आपकी heat absorb कितनी होगी यह निकलना यहाँ पे points की internal energy given है system अगर आपका A पे है तो internal energy 0 मानी है और D पे है तो इतनी मानी है लगाएं दिमाग कोई ज्यादा mathematics है नहीं सिर्फ आपको दिमाग लगाना है जोगी आपने topic ने चे डग लिया है स्कोटाले यार वैस्तों आते पंखा चलवाता है एक क्या लगाएं डबल ट्रिपल लेर्स लेता है तू हाव कॉंट्राडिक्टरियार थिंग्स नहीं अमेर को निस यार इतने इतने लदी हर्ट क्यों होते हैं आप लोग यार नहीं आप देखो वै कि सवाल करें सवाल फटावर्ट आप हर्ट मत हुआ करें यार कि आप हर्ट हो करें सवाल के अगर कोई बुरा नहीं माना होना है अगर इसको बार बार गाज़ बुरा मान रहा है तो वह फिर भुरा मान जाते अ कि तू सवाल कर चुटी तब होग कि अधर चुटी तो सवाल करेगा अंसर आपका है इस केस में नहीं, नहीं है, 60 नहीं है, अंसर आपका पहले का 32 है, दुसरे का 8 जूल है, करें ट्राइशा बस, आप देखें, A पर आपको इंटर्नल एनर्जी गीवन है, 0, B पर कितनी गीवन है, 22, यहां पर कितनी होगी, B पर, A से B जाने में आपकी इंटर्नल एनर्जी 30 बढ़ी है, 30 बढ़ी है, तो 22 तो यहां बढ़ गई, तो यहाँ से यहाँ तक जाएगा तब कितना होगा, यहां से मतलब आगर आप internal energy का difference इस point में इस point पर देखें तो 8 का अंतर रहेगा अब देखें आपको निकालना क्या है A से B path का delta q निकालना है A से B sorry A से D sorry A to D और D to B A से D और फिर आपका D से B A से D का work done आप देखें अगर मैं इस रस्ते जा रहा हूँ A, D, B सुनें के जान से A, D, B में यहां से यहां तक work done होगा क्या जब आप D से B जा रहे हैं इस रस्ते work done होगा के नहीं होगा क्यों नहीं होगा volume constant आपकी नहीं बदल रही है तो यहाँ work done हुआ नहीं यहाँ देखें आप A, D, B रस्ते जाने पे total work done 40 हुआ है जब यहाँ से आप यहाँ जाएंगे तो total work done 40 है और इस रस्ते में हो नहीं रहा तो इस रस्ते का work done कितना हुआ 40 delta U कितना है delta U is नहीं work done 10 दे रखा है यह work done 10 गिवन है A, D, B रस्ते का work done 10 है delta U आपका plus 20 है तो delta Q कितना है इसका delta Q कितना है 32 नहीं समझ मैं है तो बताओ यहाँ पे देखें A, D, B रस्ते का A, D और B रस्ते का work done दे रखा है 10 जूल और आप कह रहे हैं कि यहाँ से यहाँ तक तो work done होगा नहीं तो जो 10 जूल है सारे का सारा यहाँ हुआ होगा और यहाँ से यहाँ तक की internal energy का change 22 है यहाँ 0 था यहाँ 22 है निकालना गया है heat absorbed in the process A, D A से D तक work done भी पता लग गया delta U ही पता लग गया दोनों को जोड दिया तो कितना आ गया delta Q equal to 32 joule हाँ जी clear है ठीक है next part में B to D चेक कर लेता हूँ एक बड़ यह आपका स्वरे D to B हैर यह मैंने गता है D to B अंतर इतना ही पड़ेगा कि वो science change हो जाएगा D to B में work done कितना है 0 delta U कितनी है 8 delta Q कितना हो जाएगा 8 joule सवाल दन आपके दोनों ही सवाल बहुत बढ़िया थे सिर्फ आपको इसमें तो calculation है ही नहीं दिमाग लगाना है बस ठीक है इतना है करते हैंस